ओम शांति। आज हम सुनेंगे डेट का ही बानी 24 सितंबर 2023 का। अव्यक्त बाप दादा का बानी है। रिवाइज डेट है 22 दिसंबर 1995 का। ये 95 जाते ही 96 आने वाले समय में बाबा का यज्ञ में बहुत बड़ा एक धमाका हुआ था, एक कार्यक्रम हुआ था। वो कार्यक्रम का नाम हम सभी जानते हैं <clears throat> diamond jubilee. Diamond jubilee वर्ष मनाया गया था। तो डायमंड जुबली वर्ष मना हमारा ब्राह्मण जीवन के लिए एक बहुत ही बहुत ही स्मृति उत्सव है। बाबा बच्चों को कहते हैं, बच्चे तुम डायमंड होकर डायमंड जुबली मनाओ। ये बहुत बड़ा ऊंची बात है। ऐसे तो कोई बार हम कोई प्रोग्राम मनाते हैं, कोई बार छोटा मनाते हैं, कोई बार बीच का मनाते हैं, कोई बार बड़ा मनाते हैं, लेकिन बाबा से समझाते हैं कोई भी कार्यक्रम बाबा का घर में करो, हाई फाई कोई जरूरी नहीं, बीच का रखो, बजट में रखो और स्थिति अपना ऊंचा रखो। साधारण ड्रेस हो, ऊंची विचार हो। ये ब्रह्मा बाबा का बहुत बड़ा स्लोगन है, ब्रह्मा बाबा का जीवन चरित्र है। तो ये तो देखते हैं हम 96 का बात है, लेकिन हेडलाइन में बाबा का आज Murli में <clears throat> बहुत शक्तिशाली बात बाबा आज हमें शिक्षा देने के लिए आया है। बाबा कहते सर्वप्राप्ति संपन्न, सर्वप्राप्ति संपन्न जीवन की विशेषता है। सर्वप्राप्ति संपन्न जीवन की विशेषता है अप्रसन्नता मुक्त और प्रसन्नता युक्त।
सर्व प्राप्ति संपन्न जीवन की विशेषता है अप्रसन्नता मुक्त, प्रसन्नता युक्त। तो मुक्त और युक्त का बात है। तो मुक्त का बात तब आता है जब हम बंधन में फंसते हैं। बाबा समझाते हैं तुम्हें जेल में बंदी कौन किया? उत्तर तो हम सभी जानते हैं, माया रावण ने हमें ढाई हजार साल जेल में बंदी करके कैद करके रखा है। कोई भी बात हमारा जीवन में आता है, हम इरिटेट हो जाता है, किसी को हम सहन नहीं कर पाता है। छोटा सा बात भी हमारा ये बत्तीस दांतों का अंदर मुख में हजम नहीं होता। मैं किसी को कह करके कहता हूँ ये बात स्पेशल है, तुमको ही बताता हूँ, तुम किसी को नहीं बताना। लेकिन क्या गारंटी है, जब अपनी जीवन का स्पेशल बात अपना मुंह में हजम नहीं हुआ तो दूसरों का मुंह में कैसे हजम होगा? तो इसीलिए बाबा ने सूक्ष्म इशारा देते हैं, बच्चे दिव्य गुणों का कोई, हम्म, दिव्य गुणों से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में अप्राप्ति कोई वस्तु नहीं ब्राह्मण का खजाना में, देवताओं का खजाना में नहीं। बहुत समझदारी का बात है, धारणा युक्त तो बात है, ध्यान से सुनेंगे तो धारणा होगा। बाबा भी कोशिश करते हैं बच्चों को स्पेशल स्पेशल पॉइंट सुना करके, पाठ सुना करके बच्चों को आगे बढ़ाए। तो हमारा जीवन में जो अप्रसन्नता आता है, कोई बार कोई परिस्थिति में किसी व्यक्ति का साथ वस्तु को लेकर कोई स्थान काल परिस्थिति में अप्रसन्न हो जाता है, क्योंकि हमारा ये अल्पकाल का संस्कार है। तो बाबा ने कहा तुम्हारा अनादि संस्कार कौन सा है? प्रसन्नता है। कोई तुम्हें निंदा करे, अपमान करे, कोई तुम्हें कुछ भी कहे, एक घंटा तक तुम्हें लगातार कहते रहते हैं, लेकिन तुम्हें बिल्कुल ज्ञान युक्त होकर के, प्रसन्न होकर के, तो प्रसन्नता का शक्ति से वो सहन करते जाओ। लेकिन एक घंटा सहन किया, एक सेकंड के लिए थोड़ा सा बात, जैसे गैस का बैलून होता है ना, गैस का बैलून कभी भी कोई चोट लगता है तो वो तो तुरंत वो फट जाता है।
तो हमारा मुख भी ऐसा ही है। कोई बार तो हम सहन कर लेते हैं, कोई बार क्या होता है, इतना सहन किया, इतना सहन किया, लेकिन एक सेकंड हमारा सहन नहीं होता। ऐसा कुछ बता देते हैं तो बाबा ने कहा गुब्बारा का गैस अर्थात बेलून का गैस फट गया। तो ऐसा हमारा जीवन में ना हो, इरिटेशन हमारा जीवन में ना हो, हमारा अटेंशन ही ना जाए। हर एक हर एक अपना अपना पार्ट बजा रहा है, हम भी अपना पार्ट बजा रहा है। इसीलिए प्रसन्न रहो। बाबा कहते मेरे प्यारे भाई बच्चे, प्रसन्नता का शक्ति बहुत बड़ा शक्ति है, इससे ही तुम्हारा संपूर्ण प्राप्ति संपन्न जीवन का एहसास कर सकोगे, हाईएस्ट ब्राह्मण स्थिति को अपना सकोगे। आइए हम विस्तार से सुनते हैं। सर्वप्राप्ति संपन्न की जीवन की विशेषता है अप्रसन्नता मुक्त, कोई भी अप्रसन्नता नहीं, और प्रसन्नता युक्त। आज प्यार के सागर बाप दादा अपने प्रेम स्वरूप आत्माओं को देख रहे हैं। हर एक के दिल में परमात्मा प्यार समाया हुआ है ना। बाबा फील करता है, हमें भी फील करना चाहिए बाबा का प्यार हमारा दिल में है कि नहीं। ये परमात्मा प्यार प्राप्त भी एक ही जन्म में होता है, छोटा सा जन्म, जन्म में होता है जब हम शूद्र से ब्राह्मण बनते हैं। तिरासी जन्म, तिरासी जन्म को बाबा के ही याद करो। सत्ययुग त्रेता में इक्कीस जन्म, द्वापर कलयुग में तिरसठ जन्म, यह हुआ तिरासी जन्म। तिरासी जन्म देव आत्माएं बा साधारण आत्मा द्वारा मिला है ना, है ना। सोचो, याद करो, सतयुग में आठ जन्म, त्रेता में बारह जन्म, द्वापर में इक्कीस जन्म और कलयुग में बयालीस जन्म। तो सूत्र तो बाबा ने दे दिया ना, ज्ञान हमको सबको मिला है, लेकिन हम एक सेकंड में चक्कर लगा करके देखना चाहिए हमें ये तिरासी जन्म में किसका प्यार मिला। बाबा कहते देखो तिरासी जन्मों में परमात्मा प्यार मिला, मिला सतयुग में मिला, त्रेता में मिला, द्वापर कलयुग में मिला, नहीं मिला ना। सिर्फ इस संगम पर एक जन्म में परमात्मा प्यार प्राप्त होता है।
जो इतना जन्म बिता करके एक जन्म में परमात्मा का प्यार प्राप्त हुआ, ये प्यार को हम ठोक देंगे? हा? ये लॉटरी हमें प्राप्त हुआ, लॉटरी को हम छोड़ देंगे, उबासी देंगे, इग्नोर करेंगे? तो बाबा कहे देखो तो अंतर को जान लिया ना, कितना अंतर हुआ ना। आत्माओं का प्यार और परमात्मा का प्यार कितना अंतर है। रात दिन जमीन आसमान को हो तो वो भी कम हो जाएगा। असीम और ससीम, अगर ये कहे थोड़ा सा ठीक है, तो परमात्मा प्यार और मनुष्य का प्यार में कितना अंतर है। तो और भी डीप में बाबा बताते हैं, साधारण आत्माओं का प्यार तुम्हें कहाँ ले गया? बाबा तो हमें ठीक ठाक करके सतयुग में हमें प्रेरण कर दिया, लेकिन सतयुग का देवी देवताओं में भी इतना शक्ति नहीं है हमें स्टिल रखे, हमें गिरने ना दे, लेकिन उसमें भी, भी कोई क्षमता नहीं था, तो हमारा गिरावट होता ही रहा। सोलह कला से चौदह कला आया, चौदह कला से बारह कला आया, आठ कला आया, ऐसे ऐसे कला हमारा कम होते गया। हम्म, तो बाबा कहे साधारण आत्माओं का प्यार तुम्हें कहाँ ले गया? आज दिन हमारा क्या, कौन सा दिन है? कलयुग का अंतिम समय का दिन। रावण का जेल में हम कैद था, बाबा ने हमें मुक्त किया। क्या प्राप्त किया, कराया तुम्हें? द्वापर कलयुग का भी हम सोचे तो माँ बाप का पास जन्म लिया, पालन पोषण किया, तो लिखा पढ़ा सिखाया, शादी कराया, संसार बसाया, विकार में गिराया, और क्या किया? सब अनुभव हमारा है ना। हम अगर कोई अच्छा रहना चाहते भी, लेकिन माँ बाप ने नहीं दिया, तो मैं गिरना ही होगा। मैं गिरा, मेरा पिताजी गिरा, आपको भी गिरना होगा। तो अनुभव है ना। और परमात्मा प्यार तुम्हें कहाँ ले जाता है, इस समय सोचो। हम सोच भी नहीं था हम सतयुग में, त्रेता युग में जाएंगे, देवी देवता बनेंगे, महाराजन महारानी बनेंगे, फैमिली मेंबर बनेंगे। दास दासी तो दूर का बात है, कोई पुरुषार्थ तो नहीं करेगा तो भी दास दासी बन सकते हैं। तो हम पुरुषार्थ करते हैं ऊंच पद पाने के लिए, परमात्मा हमें कहाँ ले जाता है? तो अपने स्वीट होम और स्वीट राजधानी में। जीवन में कोई सोचा नहीं, ऋषि मुनि भी नहीं सोचा परमधाम कहाँ है, उसका कोई अस्तित्व को नहीं जान पाया।
आत्म प्यार, आत्म प्यार, मनुष्य का प्यार राज्य गवाया, हिंसा छड़ाया, लड़ाई झगड़ा मारामारी में फंसा दिया, और परमात्मा प्यार हाँ, कहाँ ले जाता है? बार बार बाबा समझाते, देखो सोचो, थोड़ा सा सोचने से ही तुम सुदर्शन चक्रधारी हो, सुदर्शन चक्रधारी होकर के चिंतन करने से तुम्हें बहुत मक्खन मिलेगा। और परमात्मा प्यार तुम्हें कहाँ ले जाता है? सोच भी नहीं, सोच भी नहीं सकते हो। सुब्रत भाई सामने आ जाओ, सीट खाली है। है? जीवन में हम सोचा भी नहीं था हम नर से नारायण बनेंगे, नारी से लक्ष्मी बनेंगे। परमात्मा प्यार हमें आसानी से लिफ्ट में बिठा करके, बाबा का गोद में बिठा करके हमें परमधाम ले जाएंगे, सतयुग में भेज देंगे। तो आपने स्वीट होम और स्वीट राजधानी में भेज देंगे ना। आत्मा प्यार तुम्हें राज्य गवाया, हमें करितुल्य बना दिया, फकीर बना दिया, तम प्रधान बना दिया, और परमात्मा प्यार राज्य भाग्य दिलाते हैं। हम कितना हम्म, काल भी बाबा ने कहा ना, ललकार करो, चैलेंज करो। हम शिव शक्तियां हैं, हमारा पास आत्मा परमात्मा का ज्ञान है, हम ही दुनिया को चेंज कर सकते हैं। तो बाबा के हैं तो आत्मा परमात्मा का ज्ञान, आत्मा परमात्मा का प्यार हमें भाग्य दिलाता है, राज्य भाग्य दिलाता है। और इसी एक जन्म में तो इक्वेशन बाबा ने कितना क्लियर कर दिया, कोई इसमें कोई पेचीला कोई बात नहीं। ऐसे नहीं कि सिर्फ भविष्य के आधार पर तुम चल रहे हो। सतयुग में जाएंगे तो सतयुग का धरनी हमें मदद करेंगे, नहीं। बाबा कहे अगर इसी जन्म में पुरुषार्थ करके हम प्रारब्ध नहीं बनाएंगे, सतयुग में तो हम बैंक का खाता से हम डिपॉजिट को हम खाते रहेंगे, इस समय डिपॉजिट करते रहेंगे, सतयुग में बैंक बैलेंस खाते रहेंगे। सतयुग में ना कोई पूर्ण पुण्य कर्म होगा, ना कोई हमें कर्म होगा, अकर्म होगा। सतयुग में कर्म का कोई फल जमा नहीं होगा। तो बाबा कितना डीप बात बताते हैं, हम भविष्य का आधार पर नहीं चल रहे हैं, नहीं, डायरेक्ट परमात्मा प्राप्ति तो अब हो रहा है, अभी बरिशन हो रहा है, ज्ञान का बरिशन हो रहा है, परमात्मा आशीर्वाद हमारे ऊपर पड़ रहा है। और इस समय अगर हम परमात्मा से दूर रहे तो हमारा जीवन का नतीजा क्या होगा? ऐसे नहीं कि सिर्फ भविष्य के आधार पर चल रहे हो, नहीं, डायरेक्ट परमात्मा प्राप्ति अब तुम्हारी ऊपर वर्षण हो रहा है। वर्तमान के आगे भविष्य कुछ भी नहीं। आप लोग गीत गाते हो ना कि स्वर्ग में क्या होगा और क्या नहीं होगा। वारे हमारा जीवन सतयुग में है, क्या नहीं होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा, सोने का महल होगा, हीरे जवाहरात के महल होंगे, हम्म, बहुत कुछ सुख सुविधा होंगे। और अभी की गीत क्या गाते हो? अभी का गीत गाते क्या गाते हो? जब हमारा ब्राह्मण जीवन मिला, एक लाइन में पाना था सो पा लिया। हाँ, कितना होशियार बच्चा बाबा का। हाँ, बाबा कहते हैं देखो जो पाना था सो पा लिया, और क्या पाना है। हाँ, फिर बाबा ने रिपीट किया, पा लिया, सोच करके बताओ, दिल में हाथ रख करके बताओ, पा लिया ना, परमात्मा को समझ लिया ना, आपने को समझ लिया ना, ड्रामा को समझ लिया ना। तो पांडव ने, पांडव ने पा लिया ना, सतयुग में क्या होगा? रास विलास होगा, सभी खुश, हाँ, खुशहाल होकर के सभी नृत्य करते रहेंगे। तो बाबा कहते ये तो सतयुग का, इसका प्रारब्ध, यहाँ का प्रारब्ध सतयुग में जाएंगे। गोपियों का गायन तो सतयुग में होगा ही। इस समय का गायन है कि अप्राप्त तो नहीं कोई वस्तु ब्राह्मण के खजाना में, जो जो लेना जानते हैं उसका जीवन में कोई गैप नहीं रहेगा। अगर कोई ब्राह्मण होकर के रोज बाबा को अनुभव करते हैं, बाबा का murli को कंज्यूम करते हैं, हजम करते हैं, जीवन में धारण करते हैं, उनका जीवन में कोई अप्राप्ति, कोई वस्तु नहीं, इम्पॉसिबल, हो नहीं सकता। देवताओं को खजाना में नहीं, ब्राह्मणों को खजाना में। तो अभी ब्राह्मण हो ना, तो अनुभव करते हो कि अप्राप्त कोई वस्तु, हम्म, कोई अप्राप्त कोई वस्तु तो नहीं है ना। और ये प्राप्तियां अविनाशी है, अल्पकाल की नहीं है। तो जिनको सर्व प्राप्तियां हैं तो उसके जीवन में क्या विशेषता होगी? जो भरपूर हो गया, जो जीवन में पाना सा तो पा लिया, ए, पूरा कंप्लीट कर लिया, उसका जीवन क्या होगा? सर्व प्राप्तियां हैं, एक भी कम नहीं। उसका जीवन, उसका चलन, उसका चेहरा में क्या विशेषता दिखाई देगी? जो आज का मूल टॉपिक है प्रसन्नता। कोई अप्रसन्न हो ही नहीं सकता। हाँ? कितना क्लियर बात बाबा कहते हैं, कुछ भी हो जाए लेकिन सर्व प्राप्तिवान अपनी प्रसन्नता कभी छोड़ नहीं सकते। हाँ? बहुत चीजों का साथ सेक्रीफाइस करेंगे, ये ले जाओ, ये ले जाओ, वो हमारे नहीं चाहिए, लेकिन प्रसन्नता, हाँ, हम देने वाले नहीं है, छोड़ने वाले नहीं है, ये परमात्मा से हमारा परम प्राप्ति है। तो अप्रसन्नता कभी होते ही नहीं। अगर जीवन में कभी-कभी अप्रसन्नता आते हैं तो चेक करो, जीवन में तुम्हारा क्या खामियां है, क्या कमियां है, কিসের জন্য তুমি বেঁচে রয়েছো? একটু ভালোর জন্য, একটু বেশির জন্য। तो बाबा के हैं, प्रसन्नता को छोड़ के अगर अप्रसन्न हो तो चेक करो तुम्हारा जीवन में कहाँ कमी है, वो कमी को तुम फुल करो, चेक करो, चेंज करो। কোথাও না কোথাও মন আটকে রয়েছে। जहाँ रहेगा धन वहाँ रहेगा मन। इतना न्यारा प्यारा हमें होना चाहिए। आज बाप दादा ने क्या किया, बच्चों को परीक्षा करने के लिए बाप दादा ने एक स्पेशल एक्टिविटी किया। ध्यान से सुनिए। बाप दादा ने बहुत ही सेवा केंद्र और उप सेवा केंद्र देखे, विदेश में नहीं देश में। देश में सेवा केंद्र देखे। सेवा केंद्र में विशेष तो कौन होता है, सेवादारी होता है और सेवा केंद्र का ठाट बाट होता है। तो आज चक्कर लगा के लगाते हुए सेवादारी और सेवा स्थान दोनों देखे। हर एक स्थान में चाहे छोटे चाहे बड़े सभी में चेक किया कि सेवादारी सबको दिल छू जाने वाले बात बाबा कहते हैं कि हम तो सब सेवादारी है ना, चाहे प्रवृत्ति में हो चाहे कोई सेंटर में हो। बाबा कहते हैं चेक किया कि सेवादारी तन से, मन से, धन से और सेवा के संबंध संपर्क में कितना प्रसन्न है। अपने आप से भी पूछो, हमारा जो एक्टिविटी है सारा दिन अमृत वेला से लेकर रात तक, तो हम कितना प्रसन्न रहते हैं। बाबा ने चेक किया, उत्तर भी बाबा देंगे, क्योंकि विशेष तो यही बात है ना, प्रसन्न तो हमारे जीवन में कितना आया। ब्राह्मण तो बहुत जीवन से हम बहुत साल से, तो क्या देखा तन से, तन से बाबा ने देखा सबके तन तो पुराने हो गया, जर्जरित तो हो गया, चाहे जवान हो चाहे बड़े हो, छोटे और ही बड़े से कहा कहा कमजोर होता है कोई बार। बाबा कहते हैं कोई बार छोटे छोटे बच्चे भी बड़े से बहुत कमजोर होता है, उम्र में छोटा है लेकिन कमजोरी बहुत है। चाहे बीमार बड़ी हो, लेकिन बीमार की महसूसता, बीमार की महसूसता बार बार एक बात को अगर हम दोहराते हैं, मैं बीमार हो, मैं बीमार हो, तो ये बीमार को बढ़ा देती है। सिर दर्द है, घुटनों में दर्द है, कमर दर्द है, बार बार इसको अगर हम रिपीटेशन करें, कलयुग में बाबा के ये बीमार तो सभी को होगा, हाँ, साधन भाई इतना बुजुर्ग होते हुए भी दिल चाहते हैं आने के लिए, लेकिन कोई बार शरीर अलाउ करते हैं, कोई बार नहीं करते हैं, ये भी कम बात नहीं है। फिर भी बाबा कहते देखो अगर बीमार कॉन्शियस होगा तो ये बीमार को बढ़ा देंगे, डबल बीमारी बना देंगे। कैसे? बाबा कहते देखो क्योंकि तन का प्रभाव मन पर आ जाता है ना, तो डबल बीमार हो जाता है। तन और मन दोनों से डबल बीमार होने के कारण बार बार सोल कॉन्शियस के बजाय बीमारी कॉन्शियस हो जाता है, है ना। तो हर एक का दिल का बात बाबा ने बताया ना। तो बाबा ने क्या देखा कि तन से तो मेजोरिटी बीमार को हो या जन्म जन्म का कर्मों का हिसाब किताब चुक्त करना को हो, कर रहे हैं सभी, सभी कर रहे हैं, छोटा बड़ा बीच का। लेकिन बाबा ने रिजल्ट क्या देखा, 50% डबल बीमारी है तन से भी मन से भी, और 50% रियल बीमार है। इसको बाबा कहे सिंगल बीमार है। तो कौन अच्छा है, सिंगल बीमार अच्छा है ना डबल बीमार अच्छा है? हैं? तो बाबा कहते हैं बाकी क्या होना चाहिए। बाबा का ज्ञान मिला, परमात्मा को समझा, क्या होना चाहिए। कभी भी मन में बीमार का संकल्प नहीं लाना चाहिए। है? मैं बीमार हूँ, मेरा बीमार तो ठीक नहीं होता, है? इतना, इतना पुराना बीमार मुझे छा गया है, लेकिन क्या होता है, होता क्या है, ये पार्ट पक्का हो जाता है कि मैं बीमार हूँ। कोई भी हमें ऑफर करे, कोई भी कोई अच्छा काम में हमें बाबा का कोई प्रोग्राम में हमें बुलावे, तो हम हमारा मुख से एक ही बात निकल आएगा कि वो मन सेट हो गया ना, मैं बीमार हूँ, बीमार हूँ, आज मैं चल सकता हूँ, मौका है, फिर भी मुख से यही आएगा, नहीं नहीं मैं तो बीमार हूँ, कमजोर हूँ, जा नहीं सकता हूँ। तो बाबा क्या कहते हैं, देखो ये पाठ पक्का हो जाता है, मैं बीमार हूँ, कभी भी किसी किसी समय बीमार होते नहीं। आज कोई घुटने का दर्द नहीं, आज कोई कमर में दर्द नहीं, आज कोई सिर में दर्द नहीं, आज कोई पेट में दर्द नहीं, लेकिन हम अजोहात क्या खड़ा कर देते हैं, लेकिन मन में खुशी नहीं, बहाना करेंगे, मेरी कमर में तो दर्द है, क्या करो, चल नहीं सकते। क्योंकि मेजोरिटी को या तो टांग में दर्द है, कलयुग में ज़्यादा खाते खाते माया रावण ने हमें ज़्यादा लोभित करते करते हम इतना कुछ खा लेते हैं, इतना कुछ का खा लेते हैं, बात मत पूछो। हम कैलोरी को जानते नहीं, कितना कैलोरी इंटेक करना का है, कितना कैलोरी बर्न करना है।
फिजियोलॉजी को हमें समझना चाहिए। तो बाबा कहते हैं बहाना करेंगे कमर में दर्द है, क्योंकि मेजोरिटी का ये तो टांग में दर्द है, नहीं तो कमर में दर्द होता है। कोई बार दर्द होता नहीं है, बिल्कुल नहीं, लेकिन फिर भी कहेंगे मेरी कमर में तो दर्द है। लेकिन आप निमित्त हो, आप उसको ऑफर किया, आप डॉक्टर हो तो कैसे चेक करेंगे कमर में दर्द है कि नहीं, पेट में दर्द है कि नहीं? तो बाबा ने सुंदर जवाब देते हैं, अभी उसकी चेकिंग कैसे करें? डॉक्टर के पास इसका कोई थर्मोमीटर है? हम्म, शरीर में बुखार है तो तुरंत माप लेंगे। हाँ? तो ये आपका कमर में दर्द है, उसको निकालने के लिए ऐसा कोई मशीनरी नहीं है, ये आपका मन में सेट हो गया है ना। जो कमर दर्द है या नहीं कैसे चेक करें? तो एक्सरे कराओ, ये कराओ, वो तो और ही खर्चा लग जाएगा। तो वो बाबा ने क्या देखा, तन के बारे में बाबा ने सुनाया, ज़्यादा से ज़्यादा हमारा माइंड सेटिंग हो गया, मैं बीमार हूँ, मैं सहयोग नहीं कर पाता हूँ, मैं ये जा नहीं सकता, मैं कर नहीं सकता। कोई सेवादारी ऐसे दिखाई दिए, बाबा को अच्छा नहीं लगा, बाबा को अच्छा नहीं लगा। हम बाबा को खुदाई खिदमतगार है, सेवादारी आप सभी हो ना, ऐसे नहीं समझना सिर्फ टीचर का ही काम है, निमित्त का ही काम है, आप सभी का, सभी का यूनिटी, यूनिटी is might. तो बाबा भी कहते हैं सेवादारी आप प्रवृत्ति वाले भी हो ना, कि जो सेंटर पर रहते हैं तो उसको ही ठेका है, उसको ही जिम्मेदारी है, सबका जिम्मेदारी है, क्योंकि योग्य बाबा हमको लेकर के शुरू किया। आप लोग प्रवृत्ति में रहने वाली भी सेवादारी हो, कभी आपके घर का भी चक्कर लगाएंगे। बाबा ने क्या कहा, देखो सभी होशियार रहना, बाबा कभी हमारा घर में हमारा रहन सहन, बाहर में तो हम सादा कपड़ा पहन लेते हैं, हमारा अंदर का ढक लेते हैं, बेज पहना, सादा कपड़ा पहना तो ढक लिया, ठीक है ना। अंदर को देखने के लिए बाबा ने कहा हम एक दिन तुम्हारा घर में आएंगे, हैं, देखेंगे कैसे तुम सोते हो, कैसे उठते हो, डबल बेड है कि सिंगल बेड। हम्म, इसमें बाबा ने बहुत सुंदर इशारा किया है। हमारा पवित्रता कितना मजबूत है वो देखने के लिए बाबा आएंगे। अच्छा, ये तो आज के चक्कर की बात है, वो दूसरे दिन सुनाएंगे। दूसरे दिन हमारे घर में आएंगे, लेकिन कोई मेहमान घर में आते हैं तो हम फिट फाट करके रखते हैं ना, तो ऑलवेज हम अटेंशन दे करके रहना चाहिए। आजकल के हिसाब से, आजकल के हिसाब से जमाना से कोई एक व्यक्ति तो बी, बीमार नहीं, ऐसा कोई व्यक्ति कोई संसार में है? दवाइयाँ नहीं लगते ऐसा कोई संसार है, कोई घर है? तो बाबा भी जानते हैं, बाबा कहते हैं आजकल का हिसाब से दवाइयाँ खाना ये बड़ी बात नहीं समझो, क्योंकि कलयुग का वर्तमान समय सबसे शक्तिशाली फ्रूट्स ये दवाई, लाल हो, पीला हो, हरा हो, बहुत कलरफुल दवाई हम जैसे सब्जियां मिलते हैं कलरफुल, ऐसे दवाई भी देखो कितने रंग बिरंगी दवाई मिलते हैं दुकान में। तो कलयुग का लास्ट यही एक फ्रूट है जो खा लो प्यार से। बाबा किसी को नहीं कहा दवाई छोड़ना, दवाई मत खाना, बाबा किसी को नहीं खाना। बाबा ने कहा ये रंग बिरंगी फ्रूट समझ करके खा लो। तो दवाई खाना ये बीमारी याद नहीं दिलाना हमारा प्रेशर है। सुबह उठती ही हमें एक दवाई हमें इंटेक करना है, वो जो असुर है ना उसको हमें कंट्रोल में रखना है। हमारा शुगर है तो ये दवाई तो हमें लेना ही है। तो बाबा ने कहा तो ये दवाई खाना ये बीमार नहीं याद दिलाएगा आपको, ये याद दिलाएगा। तो बीमार बीमार का जगह में है तो हम बाबा का है, हम पुरुषार्थ करें, हम याद करें, हम काम करें। तो अगर दवाई को मजबूरी से खाते हो, मजबूरी से खाते हो, इसमें बहुत मेन करता है, बहुत खाएंगे ये नहीं खाएंगे, पाँच मिनट बाद खाएंगे, दस मिनट बाद खाएंगे, ये जाकर के इसको कोई गोता ना मारे, है? कोई कोई ऐसा ऐसा कोई इसका दो तीन बीमारी है, दो तीन बीमारी लो, मुंह में डालो, पानी लो सिर्फ, तो हर एक अपना अपना काम करेगा। ये डॉक्टर का सलाह है। कोई व्यक्ति क्या करते हैं, एक गोली लेकर के आधा घंटा बैठे रहते हैं, फिर आधा घंटा बाद दूसरा खाएंगे, इसके इसमें टाइम भी वेस्ट होता है ना। तो बाबा कहे कोई मजबूरी से खाते हैं, मजबूरी की दवाई बीमारी याद दिलाते हैं और शरीर को चलाने के लिए एक शक्ति में भर रहा हूँ। शरीर को चलाने के लिए प्रेशर का गोली हमें खाना चाहिए, शुगर को कंट्रोल करने के लिए ये गोली हमारा चाहिए, ये हमारा और प्रकार का कोई बीमार है इसको हमें कंट्रोल करने के लिए, तो उस स्मृति से खाएंगे तो दवाई बीमारी याद नहीं दिलाएंगी, खुशी दिलाएंगी। तो बस हमें एहसास होगा हमारा दो चार दिन में हमारा बीमार ठीक हो जाएंगे। एंटीबायोटिक कोर्स हमें लेना चाहिए। आजकल के तो बहुत नया फैशन लग गया है, कलयुग में सबसे ज़्यादा इन्वेंशन आजकल दवाइयाँ हैं। तो दवाई के बारे में तो हम जानते हैं। तो ये कंपनियां क्या करते हैं, बाबा ने इसका भी इशारा दिया, कब का murli है तो पेशेंट को देखने में अच्छा हो, ये कंपनी ऐसा बहुत सुंदर करके पैकिंग करते हैं।
पेशेंट को देखने से ही उसको रुचि आना चाहिए, अट्रैक्टिव करने के लिए। तो बाबा ने कहा ये आजकल कितना कंपटीशन चल रहा है, कौन कंपनी कितना सुंदर बनाएंगे, कौन कंपनी कितना सुंदर बनाएंगे। और क्या क्या निकाला कलयुग का अंतिम समय में, भिन्न भिन्न थेरापी, हम्म, भिन्न भिन्न थेरापी आप तो जानते ही होंगे। हम्म, आज फलाना थेरापी, काल फलाना थेरापी, ये कलयुग सीजन का शक्तिशाली फल है, इसीलिए घबराओ नहीं। जो डॉक्टर हम आपको सलाह देते हैं वो तो ले, लेना ही है, लेकिन दवाई कंसस, दवाई कंसस, बीमार कंसस होकर के नहीं खाओ। ये बहुत ऊंची बात बाबा ने बताया। हम्म, तो तन की बीमारी होनी ही है, नई बात नहीं, इसीलिए बीमार से घबराना नहीं। बीमारी आई तो और उसको फ्रूट थोड़ा खिला दो, एक कैप्सूल खिला दो, ये फ्रूट है, और विदाई दे दो। अच्छा, ये हुआ तन की रिजल्ट बाबा ने देखा। तन के लिए बाबा चक्कर लगाने के लिए गया, सेवादारियों को देखा, और फिर बाबा कहते हैं और क्या देखा? मन को देखा। मन में क्या देखा? एक बात खुशखबरी की ये देखी कि मेजोरिटी हर एक सेवादारी के मन में बाप का प्यार और सेवा का उमंग उत्साह दोनों देखा। बाकी 25% कोई मजबूरी से चल रहा है। ब्राह्मण जीवन में चलना है, चलेंगे, सभी चल रहा है, मैं भी चल रहा हूँ। तो ये जो मजबूरी का परसेंटेज है, बाबा ने कहा इसमें बहुत सारी बात आ जाता है, इस पर एक क्लास भी हो सकता है। बाबा कहे मजबूरी से चलने वालों, बाबा ने कहा उसको छोड़ो। लेकिन मेजोरिटी के मन में ये दोनों बात देखी, और ये भी देखा कि बाप से प्यार होने के कारण याद में भी शक्तिशाली हो बैठने का, चलने का, सेवा करने का अटेंशन बहुत देते हैं, लेकिन इसमें भी खेल करते हैं हमारे भाई बहनें, बाबा का प्यारे बच्चे। सभी के अटेंशन है, सभी चाहते हैं अच्छा पुरुषार्थ करें, एक घंटा हम सोल कॉन्शियस होकर के Murli सुने, चाहते हैं हम सभी, हम्म, लेकिन एक ख्याल खेल आ जाता है, माया एक खेल करा देते हैं, एक गेम करा देते हैं। चाहते हैं कि याद की सीट पर अच्छी तरह सेट होकर के बैठ जाए, लेकिन थोड़ा टाइम, थोड़ा टाइम तो सेट होते हैं, फिर क्या करते हैं हम जब योग भट्टी में बिला बिठाते हैं, योग भट्टी में जब बैठते हैं 10 मिनट 20 मिनट के लिए बैठते हैं, तो शुरू शुरू में हमारा बैठक भी बहुत अच्छा होगा, कॉन्शसनेस भी बहुत अच्छा होगा, लेकिन 2-4 मिनट बाद हम हिलना डुलना शुरू करेंगे, जैसे बच्चा होता है ना, उसको ज़्यादा टाइम पर सीट पर बिठाओ तो हिलना शुरू कर देंगे। आप उसको राइट करो वो लेफ्ट हो जाएगा, आप आगे करो वो पीछे जाएगा। तो मन भी अगर कंट्रोल में, ऑर्डर में नहीं है तो थोड़ा टाइम तो बहुत अच्छे बैठते हैं, चलते हैं, सेवा भी करते हैं, लेकिन कभी सेट होते हैं, कभी अपसेट हो जाते हैं। कारण क्या जानते हो? सेट होना चाहते हैं लेकिन अपसेट क्यों होते हो? कारण क्या है? एकाग्रता की शक्ति, दृढ़ता की शक्ति उसकी कमी हो जाता है। क्यों? आपका पास धन है, जेब में बहुत धन है, लेकिन आप ये धन दो चार को बांट दिया तो जेब में आप हाथ देंगे, हाथ डालेंगे तो देखेंगे तो पहले तो ये बहुत बंडल था, अभी तो थोड़ा बचा है, नहीं है हमारा पास, मैं तो दे दी। तो इसी प्रकार बाबा भी कहते हैं हमारा दृढ़ता की शक्ति, हमारा तो एकाग्रता शक्ति हम बांट लेते हैं सारा दिन में। किसको किसको देते हैं? ध्यान से सुनिए। बाबा कहते देखो प्लान बहुत अच्छा हम बनाते हैं, ऐसे बैठेंगे, ये अनुभव करेंगे, हाँ, आज ये सेवा करेंगे, आज ये अवगुण बाबा को हम दे देंगे, लेकिन कर्म करती या बैठे बैठे भी दृढ़ता की शक्ति हमारा कम हो जाती है। और बातों में, और बातों में मन बुद्धि हमारा डिविजन हो जाता है। मन बुद्धि थोड़ा मोबाइल में चला जाता है, मन बुद्धि किसी का कांटेक्ट में चले जाते हैं, मन बुद्धि की कोई पुराना बातों में चले जाते हैं, मन बुद्धि कोई भविष्य में चला जाता है, हमारा क्या होगा। तो बाबा कहते हैं चाहे काम में आप बिजी नहीं हो, लेकिन व्यर्थ संकल्प सबसे बड़ा काम है जो अपने तरफ खींच लेते हैं, तुरंत तुरंत खींच लेते हैं। तो स्थूल काम नहीं भी है, लेकिन दृढ़ता की शक्ति आप बांट दिया ना, मोबाइल में बांट दिया, मित्र संबंधियों में बांट दिया, पुराना बातों में बांट दिया, तो कारण मन और बुद्धि सीट पर सेट होने के बजाय हालचाल में आ जाता है। आप हिलते डुलते हो, योग नहीं लगता। हिसाब किया एक घंटा बाबा का कमरा में बैठा, लेकिन योग कितना हुआ? पांच मिनट भी नहीं। तो बाप दादा ने आप सबको जो काम दिया था ना, वो देखा, होमवर्क दिया था। इसका आगे Murli में बाबा ने होमवर्क सभी सीजन में, सीजन का Murli में अगर हम कंपेयर करके देखें, एक का Murli का साथ दूसरों का बहुत गहराई कनेक्शन है। जैसे स्कूल में टीचर दूसरे दिन के लिए पढ़ाई दे जाता है, तो बाबा की क्या देखा, बाबा ने ग्रुप ग्रुप बना करके बहुतों को बहुत होमवर्क दिया था। बाप दादा के पास सब चिटकियां पहुंची, ध्यान से सुनिए, बाप दादा जो आगे Murli में हमें मालूम नहीं, पढ़ा नहीं हमें आगे Murli, क्या हम काम, काम हमें क्या काम दिया था, बाबा ने जो भी काम दिया था हमें उत्तर तो दे दिया, बाबा को चिटकी लिख करके उत्तर दे दिया। लेकिन बच्चे बहुत चालाक हैं। क्या चालाकी करते हैं, चिटकियां लिखते हैं, प्रॉब्लम लिखते हैं, लेकिन उसमें कोई नाम नहीं लिखते। हम्म, क्या हुआ, हाँ? नाम नहीं लिखते। हम्म, तो ऐसे समझकर हाँ, कहते हैं बाबा तो सब जानते हैं, हम नाम नहीं लिखे तो क्या हुआ। हाँ? फिर भी अगर काम दिया तो बच्चे ये काम तो पूरा करो ना, बाबा जानता है ये बड़ी बात नहीं, लेकिन आपका ये बीमारी, आपका, आपका एड्रेस तो कम से कम देना चाहिए ना। मैं फलाना हूँ बाबा, आपको मैं लिखता हूँ, ये प्रॉब्लम है हमारा, ये प्रॉब्लम को ठीक कर दो, आप वैद्यनाथ है ना। टीचर अगर कहे बच्चे ये लिख करके आओ, तो टीचर को स्टूडेंट कहे आप तो जानते हो ना मैडम, हम्म, मैं तो, मुझे तो आता है लिखने का, थोड़ा ही परेशान करने का क्या जरूरी है, आप हमें क्यों कहते हो लिख करके आओ, आप तो जानते ही हो ना मैं लिख, मैं लिख सकता हूँ, ये पार्ट मेरे को आता है। हम्म, तो टीचर मानेगा नहीं मानेगा। टीचर कहे एग्जाम दो, तुम्हें लिखना है। तो, तो कोई तो नाम नहीं लिखते हैं, लेकिन जो भी जिस ग्रुप में काम दिया है मेजोरिटी सबकी ये खुशी की बात बाबा ने देखी कि सबने लिखा बाबा जो डायमंड जुबली आ रहा है ना, तो डायमंड जुबली में हम करके दिखाएंगे। ये भी बहुत आथत बाबा को दिया, बाबा को हमने आथत दिया। छोटे बच्चा है ना, छोटे बच्चों को अगर हम, अ, कोई, कोई डिमांड करते हैं, हम कहते बाबा, अ, तुमको ये मेला में है ना, मेला में जाएंगे तुमको ये मांगा कर देंगे, तो बच्चा मान जाता है, माँ बाबा वचन दिया है तो। लेकिन बाबा कहते हैं मेजोरिटी ने बाबा को आथत दिलाया, बाबा, अ, हम अगले साल में हम ठीक हो जाएंगे। अ, तो आप सब भी क्या है, बाबा कहते रोज रोज बाबा हमें ठोकते हैं, अ, कब आप तैयार होंगे, विनाश तो नजदीक आ रहा है ना, जीवन मुक्त हो जाएंगे। अगर सभी बातों से मुक्त हो गए तो क्या हो जाएंगे, जीवन मुक्त हो जाएंगे ना। तो सभी ने अपनी हिम्मत उमंग अच्छा दिखाया है, चाहे फॉरेन वालों ने चाहे भारत वालों ने, उमंग उत्साह सभी का अच्छा है। कोई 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 ने बहुत थोड़े ने लिखा, हम्म, थोड़ा शब्द में लिखा, हमें बहुत टाइम लगेगा। हम्म, बाबा ने कोई स्टूडेंट ऐसा होता है ना, पीछे जाकर के बैठते हैं, वो अच्छा भी बोलो वो नेगेटिव करेंगे, बुरा भी बोलो वो नेगेटिव ही करेंगे, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसी प्रकार कोई 25% बच्चों ने लिखा बाबा हमें टाइम लिखेंगे, तो बाबा ने क्या जवाब दिया, बाबा ने कहा लगने दो उनको टाइम, लेकिन इसका बीच में आप तो जीवन मुक्ति ले लो ना, आपको तो प्रप-, इसको आपको तो अभी मौका मिला है ना, तो रिजल्ट में देखा सभी को उमंग उत्साह है कि डायमंड जुबली में कुछ करके अवश्य दिखाएंगे। लेकिन बाप दादा ने देखा जितना अपने आप को डायमंड बनाने का उमंग उत्साह है, उतनी ही डायमंड जुबली वर्ष में सेवाओं का प्लान बहुत फास्ट बनाया है। बाबा ने देखा 1996 में डायमंड जुबली हुआ था, लेकिन इससे बहुत पहले से ही तो बच्चों ने फर्स्ट सेवा का बहुत प्लान बनाया, फर्स्ट बनाए, इसमें बाप दादा खुश है। लेकिन ऐसा नहीं कहना तो सेवा में बहुत सेवा था ना, तो बोझ था ना, इसीलिए स्व उन्नति के लिए मैंने टाइम नहीं दे पाया, अमृत वेला नहीं उठ पाया, नमासाम योग नहीं किया, तो बाप दादा नहीं चाहते हैं। ऐसा सेवा करो जो अपने उन्नति के लिए टाइम नहीं मिले, ऐसा सेवा नहीं करो। और बाबा सुनाते हैं, सेवा जो स्वयं को और दूसरों को डिस्टर्ब करे वो सेवा नहीं है, वो स्वार्थ है। अंडरलाइन करना, जो सेवा हम करते हैं वो सेवा किसी को डिस्टर्ब करे वो सेवा नहीं, वो स्वार्थ है। और निमित्त तो कोई ना कोई स्वार्थ ही होता है हमारे जीवन में, ज़्यादा से ज़्यादा हम ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बहुतों को डिस्टर्ब ही करते हैं, इसीलिए हमारा नीचे ऊपर होता है, चाहे अपना चाहे दूसरा का स्वार्थ जब पूरा नहीं होता तब सेवा में डिस्टर्बेंस होता है। ज़्यादा से ज़्यादा देखो अपना और दूसरा और ख्वाहिश पूरा नहीं हुआ, ये हमारा स्वार्थ पूरा नहीं हुआ तो बाबा देखते हैं कि डिस्टर्बेंस होता है। इसीलिए स्वार्थों से न्यारे और सर्व के संबंधों से प्यारे बनकर के सेवा करो। तब जो संकल्प किया ना, लक्ष्य रखा है ना, डायमंड जुबली में डायमंड बन, आज का स्पेशल पॉइंट बाबा कहते हैं, डायमंड जुबली में डायमंड बन, डायमंड जुबली मनाएंगे तो वो पूरा हो जाएगा। आधा नहीं याद करना। कोई ऐसे जवाब देते हैं, कहते हैं डायमंड जुबली तो मनाने की थी ना, तो मनाया, उसमें बिजी हो गया। लेकिन बाप दादा के दोनों शब्द याद रखना, आधा नहीं, डायमंड बन डायमंड जुबली मनानी है। बाबा ने कहा इसीलिए डायमंड बन आत्मा होकर के कर्म करना है, कर्मयोगी है ना, तो सिर्फ मनानी है नहीं, बनकर मनानी है। तो मतलब का अर्थ तो नहीं लेना, मना लिया ना, लेकिन बनकर मनाया, बनकर के मनाया, तो यह है डायमंड जुबली का लक्ष्य। तो आधा लक्ष्य नहीं पूरा करना, डबल है बनना और मनाना, सिर्फ बनना नहीं, सिर्फ मनाना नहीं, दोनों साथ साथ होना चाहिए। और आप सबको मालूम है ना कि जब आप डायमंड जुबली के डायमंड जुबली के बाद डायमंड बनने के प्लान बना रहे हो, तो माया भी देख रहा है, माया भी अपना प्लान बना रही है। इस बच्चों को अभी जाकर के बहुत डिस्टर्ब करना, तो इसीलिए माया भी प्लान बना रही है। इसीलिए तो ये नहीं कहना क्या करे बाबा, हाँ, हिम्मत कम हो गई, माया बहुत डिस्टर्ब किया, माया बहुत तेज था ना, तो बाबा ऐसा काम करो, माया को अपना पास रखो। तो बाबा ने क्या उत्तर दिया? राज्य आप करेंगे, माया को मैं संभालूंगा। हाँ? राज्य आप करेंगे, महाराजा महारानी आप करेंगे, रॉयल फैमिली में आप जाएंगे, तो माया को कौन संभालेगा? आप ही तो संभालेंगे ना। राज्य तो आपको करना है ना, माया जीत जगत जीत आपको ही तो बनना है ना। तो माया को जीतने के बिना जगत जीत कैसे बनेंगे? इसीलिए चारों ओर अटेंशन प्लीज। हम बहुत ऊंचा लक्ष्य लेकर के आए हैं, लेकिन माया ने हमें बहुत डिस्टर्बेंस कराते हैं, लेकिन इससे हमें बचने के लिए बाबा ने एक शब्दों कह करके छोड़ दिया, अटेंशन प्लीज। समझा? अच्छा, चक्कर आधा सुनाया, आधा फिर सुनाएंगे। सेंटर देखा बाबा ने, सेवादारियों का बात बताया, सेंटर का बात बाबा ने सुनाते हैं। सेंटर कोई कोई तो बहुत अच्छे अच्छे सजाए और कोई सिंपल, तो कोई बहुत रॉयल, कोई बीच का हो, मीडियम का हो। ज़्यादा से ज़्यादा बाबा ने सेंटर में क्या देखा, सभी का मन में क्या चल रहा है, ज़्यादा है जो समझते हैं हमारा सेंटर कोई रॉयल होना चाहिए, चकचिक होना चाहिए। हम्म, कोई वीआईपी आवे तो उनको लगे तो ये तो बहुत हम्म, जिज्ञासु आता है, हम्म, बहुत स्टूडेंट्स आता है, ये सेंटर बहुत अच्छा है। लेकिन अपना ब्राह्मणों का, अपना ब्राह्मणों का आदि से अब तक का नियम क्या है? ना बिल्कुल सादा, ना बिल्कुल रॉयल। हमारा खाना भी ना नीच का हो, ना बहुत हाईफाई हो, मीडियम होना चाहिए। साधारण ड्रेस, आचरण, ऊंचा विचार, ये ब्रह्मा बाबा का स्लोगन था। बीच का होना चाहिए ना। ब्रह्मा ने देखो, ब्रह्मा का बाबा में क्या देखा? ब्रह्मा बाबा सभी बच्चों को कपड़ा बना करके जो भी कपड़ा बचता था यज्ञ में, जो जो परीक्षा आया था, तो बाबा ने ऐसा ही यज्ञ चलाया। टुकड़ा टुकड़ा कापड़ ताली ताली दे करके अपने के लिए कुर्ता बनाया। लोग क्या कहेंगे इसका कोई परवाह नहीं था। तो लेकिन अभी साधन है, साधन देने वाले बहुत इंपॉर्टेंट बात, ध्यान से सुनिए।
सेंटर चलता है भाई बहनों का सहयोग से, है ना। लेकिन हमें क्या करना चाहिए? बाबा ने इशारा दिया है, देखो अभी साधन है, साधन देने वाली है, फिर भी कोई भी कार्य करो ना, बीच का करो, हाई फाई नहीं करो। आज करेंगे कल नहीं कर पाएंगे तो डिसर्विस हो जाएंगे ना। ऐसे भी कोई ने कोई ना कहे ये क्या लगा दिया है पता नहीं, है? और ना कोई कहे कि ये तो अभी राजा ही ठाट हो गया। ज़्यादा से ज़्यादा सेंटर में क्या होता है ना, भाई बहन को बहुत तंग करते हैं। मेरे प्यारे भाई बहनों, तो अदरवाइज नहीं लेना, मैं कोई एग्जाम्पल नहीं, नहीं देना चाहता हूँ, लेकिन ये बहुत बाबा का डिसर्विस है। जहां एक से हम चला सकते हैं या दोष को हम क्यों लाए, क्यों लाए, क्यों तंग करें। भाई बहन तो ऐसे ही ढाई हजार साल भक्ति करते करते कितना गवाया, कितना गवाया, बात मत पूछो। अभी जो है मुट्ठी भर है, ज़्यादा किसी का पास नहीं। लेकिन कोई कोई सेंटर में ऐसा ही बहुत बर्डन होता है, आज ये करो, कल ये करो, परसों ये करो, जैसे राजा ही ठाठ हो जाता है। बाबा ने सख्त मना कर, कर दिया। आज का पाठ क्या है? मुक्त तो सबसे हो गए ना, सबसे मुक्त होने की प्रतिज्ञा हो गई ना, तो पक्का है या घर जाकर के कहेंगे मुश्किल है? पक्का रहना। माया को डायमंड जुबली में मजा चखा कर दिखाओ, ऐसा प्रतिज्ञा करो। मास्टर सर्वशक्तिमान होना, कम तो नहीं होना, आप बहुत कुछ करके दिखा सकते हो। अच्छा, डबल फॉरेनर्स भी बहुत आए हैं, स्थापना का कार्य भी, तो स्थापना का कार्य में तो डबल शोभा है, डबल विदेशी। मधुबन में डबल विदेशी ना आए, मधुबन खाली खाली लगेगा। और इसके बारे में बाबा ने थोड़ा शब्द सुनाते हैं। बाप दादा जानते हैं कितनी मेहनत से, युक्ति से पहुंचते हैं। विदेश से देश में आना, हम देश से मधुबन में जाना, कितना हमारा तैयारी चल रहा है, कितना धन का सहयोग करना पड़ता है। लेकिन विदेश से इस देश में आना तो कितना महंगा है ना उनके लिए। अगर लगन कम हो तो पहुंचना मुश्किल लगे। लगन है, हिम्मत बच्चे मदद बात बाप। एक तरफ बाप द्वारा सुनते हैं कि मानी डाउन हो गए और दूसरे साल बाबा देखते हैं तो विदेशी ज़्यादा आ गए, तो क्या हुआ?
दुनिया का जिसका प्यार है बाबा का प्रति, दुनिया का कोई भी गिरावट मानी फल हो, हाँ, कुछ भी हो, शेयर डाउन हो, कुछ भी हो, तो किसी को रोक नहीं पाते हैं। हम्म, तो ये, हाँ, ये है हिम्मत। रशिया का ग्रुप भी आया है ना, रशिया वालों ने टिकट कहाँ से लाई, तो उन्हों की कहानियाँ बहुत अच्छी सुनने वाले हैं। टिकट कैसे इकट्ठे करते हैं उसकी कहानी बहुत अच्छे हैं। तो ये तो सब, हम्म, सब होना ही है। क्या सुनाते बाबा, प्रैक्टिकल बात सुनाते हैं। तो जब है ही नोट क्या है, धन क्या है, है ही तो कागज ना, व्यापारी तो है ना, चाहे डॉलर को हो, चाहे पाउंड को हो, चाहे रूपी को हो, हम्म, तो व्यापारी तो है। व्यापार कहाँ तक चलेगा? सोने का मूल्य है, हीरे का मूल्य है, व्यापार का क्या है? हम्म, आज है काल नहीं होगा। यहाँ का धन सत्ययुग में चलेगा? मानी डाउन तो होनी ही है, ये तो कलयुग का, कलयुग का नज़ारा तो होना ही है। और आपकी मानी सबसे ज़्यादा मूल्यवान है ज्ञान बाबा। हमारा मानी है बाबा, हमारा मानी है धन चाहिए, लेकिन सबसे बड़ा धन है ज्ञान धन। जैसे शुरू में अकबर में डलवाया था ना, ध्यान से सुनिए, अकबर में शुरू में 1936-7 में अकबर में डाला था कि ओम मंडली रिचेस्ट इन द वर्ल्ड, ओम मंडलीর মতো ধনী এই পৃথিবীতে আর কেউ নেই। हम्म, लेकिन सच बात तो नहीं था ना, हाँ? कमाई का कुछ साधन नहीं था। ब्रह्मा बाबा जो कुछ बाबा ने जो कुछ समर्पित किया तो वो भी खत्म होते होते वो भी तलाने में आ गया। हम्म। ब्रह्मा बाबा के साथ एक दो समर्पण हुए और अकबर में डाला rich Brahma Kumari richest in the world. तो अभी, अभी भी जो चारों और ये स्थूल हलचल होगी, ভূমিকম্প হবে, ফ্লাড হবে, প্রাকৃতিক বিপর্যয় হবে, মানুষের আশা ভাঙবে, হ্যাঁ, নিরাশ হয়ে যাবে মানুষ, হ্যাঁ, তো গণহারে মানুষ পাগল হয়ে যাবে দুঃখ সইতে না পেরে। तो फिर स्थूल हलचल होगी, फिर आपको अकबर में नहीं डालना पड़ेगा, आपके पास अकबर वाले आएंगे और खुद ही डालेंगे, टीवी में दिखाएंगे कि ब्रह्मा कुमार, ब्रह्मा कुमारी सचमुच रिचेस्ट इन द वर्ल्ड. आपकी चेहरा चमकन, चमकते रहेंगे, कुछ भी हो जाए, दिन में खाने की रोटी भी अगर ना मिली तो भी आपका चेहरा चमकेगा। तो चारों ओर होगा दुख और आप खुशी में नाचते रहेंगे। ऐसा नहीं किसी को हम, हम प्रभु प्रेम में नाचते रहेंगे। हाँ? ये नज़ारा होगा अंतिम समय में। इसी को ही कहते हैं मिरुआ मौत मोलों का शिकार। इसीलिए बाप दादा ने आज कहा कि ब्राह्मण जो सच्चे हैं, ब्राह्मण जीवन में श्रेष्ठ जीवन का लक्ष्य वाले हैं, उनका विशेषता क्या है?
प्रसन्नता। मूल बात में बाबा ने आया, प्रसन्नता का साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करो मेरे प्यारे भाइयों बहनों। बाबा कहते हैं चाहे कोई गाली भी दे दे रहे हैं तो भी आपका चेहरे पर दुख की लहर नहीं आना चाहिए। प्रसन्नचित। गाली देने वाले थक जाएंगे, हो सकता है गाली देने वाले गाली देते देते थक जाएंगे। जैसे माना ये दीवार को आप लात मारो, आपका टांग टूट जाएगा, दीवार कोई आपत्ति करेगा? भाई तुमने सौ मारा और एक भी नहीं मारो, मेरे बहुत चोट लगता है। नहीं ना, दीवार का माफिक हो जाओ। तो यो नहीं कि उसने एक घंटा बोला, मैंने सिर्फ एक सेकंड उसका जवाब दे दिया। सेकंड भी बोला ना, सोचा, सकल पर अप्रसन्नता आई, फिर हो गया। कुछ समय पहले छोटा बच्चा तंग करते हैं थे ना, आपको थोड़ा थोड़ा फीलिंग हो रहा था, अभी कर रहा है, सबका शुभ भावना उसका ऊपर है ना, वो देखो चुपचाप मोबाइल देख रहा है। ऐसा ही हर परिस्थिति को मैनेज कर लेना। चिल्लाएंगे, कितना चिल्लाएंगे आप, ऐसे गुस्से से नहीं कहो चुप करो, हमारा डिस्टर्ब होता है। तो बाबा कहते हैं तो अगर अप्रसन्नता का थोड़ा भी फीलिंग आया तो आप फेल हो गए। इतना सहन किया ना, एक घंटा सहन किया, फिर गुब्बारे के गैस निकल गए। बाबा कहते ये বেলুন जैसा है, গ্যাসের বেলুন, আমাদের মুখটা হঠাৎ করে একটা শব্দ বেরিয়ে যায়। तो तो गैस वाले गुब्बारे नहीं बनो। और चाहिए क्या, बाप मिला, सब कुछ मिला ना, गीत भी गाते हो ना, पाना सा तो पा लिया। तो ऐसे टाइम पर ऐसे ऐसी बात याद करो, जब भी आपका जीवन में परिस्थिति आए तब ये ये बाबा का जो जो अच्छा अच्छा गाना है, अच्छा अच्छा बाबा का सजेशन है, अच्छा अच्छा बाबा का डायरेक्शन है, वो याद करो। चेहरा नहीं बदलेगा, कोई बच्चा आपको इरिटेट नहीं कर पाएगा, कोई दुश्मन आकर के आपको जीना हराम नहीं कर पाएगा। ऐसे नहीं उसके आगे जोर जोर से आपने हंसने लगो। कोई आपको गाली दे रहा है, आप हंसते रहो खिलखिला करके, और वो भी और लाल हो जाएंगे और गर्म हो जाएंगे। প্রসন্নতা অর্থাৎ আত্মিক মুস্কুরাট, ঠোঁটের মধ্যেও কোনো প্রভাব পড়বে না। হ্যাঁ, এটা হলো आत्मिक मुस्कुराहट, ये अंदर ही अंदर रहेंगे। ये एक्सरसाइज हमें करना चाहिए, बाहर की नहीं, आत्मिक। तो आज का पाठ क्या रहा?
सदा अप्रसन्नता मुक्त और प्रसन्नता युक्त, अप्रसन्नता मुक्त प्रसन्नता युक्त, डबल, समझा? अच्छा, चारों ओर के बाप दादा के प्रेम स्वरूप आत्माओं को सदा स्वयं को अप्रसन्नता से मुक्त करने वाले तीव्र पुरुषार्थी आत्माओं को सदा याद और सेवा के प्लान्स द्वारा, ब्लेस बैलेंस द्वारा सेवा की सफलता पाने वाले भाग्यवान आत्माओं को सदा बाप को प्रत्यक्ष करने के उमंग उत्साह में रहने वाले देश विदेश दोनों के सर्व बच्चे को बाप को अपनी खुशखबरी लिखने वाले, अपनी सेवा का उमंग रखने वाले ऐसे बाप के सदा स्नेही और समीप बच्चों को बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। हम बच्चों की ओर से भी बाप दादा को इतना ऊंच उठाने वाले बाप दादा को, प्रसन्नता का पाठ सिखाने वाले बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। वरदान, अखंड स्मृति द्वारा, अखंड स्मृति बहुत इंपॉर्टेंट शिक्षा है। अखंड स्मृति द्वारा विघ्नों को विदाई देने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। अर्थ है संगम युग विघ्नों को विदाई देने का युग है ना। जिसको आधा कल्प के लिए विदाई दे चुके हैं उसको फिर आने ना दो, कोई चांस ना दो, मौका ना दो। सदा याद रखो हम विजयी रत्न है, मास्टर सर्वशक्तिमान है। यह स्मृति अखंड रहे तो शक्तिशाली आत्मा के सामने माया का विघ्न आ नहीं सकता। विघ्न आया और मिटाया, विघ्न आया और मिटाया, कितने मिटाएंगे? ये तो हाँ, त्रेता युग का निशानी है ना। तो अखंड अटल नहीं कहेंगे, इसीलिए सदा शब्द पर अटेंशन दो। सदा याद में रहने से सदा निर्विघ्न रहेंगे और विजय का नगारा बजते रहेगा। स्लोगन, ईश्वरीय सेवा में, ईश्वरीय सेवा में खुद को ऑफर करना ही बाप दादा की आफरीन लेना। ईश्वरीय सेवा में खुद को ऑफर कर दो, ये जीवन है ही क्या। ईश्वरीय सेवा में खुद को ऑफर करना ही बाप दादा की आफरीन लेना, आशीर्वाद लेना, दुआएं लेना, शक्ति लेना। आज का समान है, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूं। ये था आज प्रसन्नता का पाठ। बाबा ने हमें दिल खोल करके सुनाया है।